हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल NAINSCHOOL पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, आज हम आपके सामने जो न्यूज़ लेके आए हैं वो पाकिस्तान से जुड़ी हुई है। और जी न्यूज़ क्या है, वो न्यूज़ है कि जस्टिस आयशा मलिक हो सकती हैं पाकिस्तान की पहली महिला चीफ जस्टिस। देखिए, chief justice of Pakistan हो सकती हैं वो, और वो पहली महिला होंगी जो chief justice of Pakistan बनने का गौरव प्राप्त होगा उनको। जस्टिस आयशा मलिक चौहत्तर साल के इतिहास में पहली बार महिला सुप्रीम कोर्ट जज बनने को तैयार हैं। देखिए, अभी वो सुप्रीम कोर्ट के जज बनने के लिए नॉमिनेट हुई हैं, उनका नाम अभी नॉमिनेट हुआ है। और अगर ऐसा होता है, जिसके पूरी पूरी संभावना है, तो वो पहली महिला होंगी जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक महिला जज के रूप में काम करेंगी। देखिए, ये हैं वो जस्टिस आयशा मलिक। देखिए, मैं थोड़ा सा यहाँ से आपको अपने देश से वाकिफ़ करा देता हूँ। देखिए, भारत में पहली महिला न्यायाधीश जो थी वो थी Fatima Beevi, जिन्हें 6 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी, सिक्स अक्टूबर 1989 को नियुक्त किया गया था। तब से हमारी अदालत में, सुप्रीम कोर्ट में सात और महिला न्यायाधीश हो चुकी हैं। वर्तमान में अदालत में कुल 27 न्यायाधीश हैं भारत में, including chief justice of India. उनमें से फ़िलहाल एक महिला न्यायाधीश हैं और जिनका नाम है indira Banarjee. देखिए, ये आपके सामने दो फिगर्स हैं। ये हैं Fatima Beevi, जो हमारे देश की पहली जज थी सुप्रीम कोर्ट में, जो 1989 को, यानी अगर हम बात करें तो लगभग लगभग बत्तीस साल पहले हमारे देश में पहली सुप्रीम कोर्ट की जज थी Fatima Beevi. और जो वर्तमान में हैं अभी जो जज हैं वो हैं indira Banarjee. ये तो देखिए, पाकिस्तान के इतिहास में ऐसा पहली बार होने जा रहा है कि कोई महिला चीफ जस्टिस बनेगी। उनके नाम के लिए सिफारिश जो है, जो अभी वर्तमान में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है मुशीर आलम, उन्होंने उनके नाम की सिफारिश की है, उनके पदोन्नति की सिफारिश की है। तो chief justice of Pakistan Mushir Alam जो हैं वो 17 अगस्त को रिटायर होने वाले हैं। तो पाकिस्तान की एक न्यायिक समिति AyeshaMalik को सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाने पर विचार कर रही है और ये फैसला 9 सितंबर को आने वाला है और इसमें पूरी पूरी संभावना है कि वो नॉमिनेट हो जाएंगी। फ़िलहाल वह 2012 से लाहौर हाई कोर्ट की जज हैं और वरिष्ठता सूची में चौथे स्थान पर आती हैं। देखिए, मेन चीज़ क्या है कि उनका जो कार्यकाल है, अगर वो नॉमिनेट हो जाती हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लिए तो 2031 तक, यानी अगले 10 साल में वो पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में रहेंगी। और इस जब वरीयता स्थान पे चौथे नंबर पे हैं तो वो पाकिस्तान की पहली महिला चीफ जस्टिस बनने का पूरे पूरे संभावना है और अगर वहाँ 10 साल रहेंगी तो chief justice of Pakistan बन जाएंगी। तो ये पाकिस्तान के इतिहास में एक बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि चीफ जस्टिस का पद जो है एक बहुत बड़ा और बहुत गरिमा वाला पद होता है। हमारे देश में अभी तक सुप्रीम कोर्ट में 7 महिलाएं जज बनी हैं सुप्रीम कोर्ट में, but chief justice of India आज तक एक भी नहीं बन पाई है। तो ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी पाकिस्तान जैसे देश के लिए कि वो अगर chief justice of Pakistan एक महिला को नियुक्त कर पाता है तो। देखिए, उन्होंने अपनी बेसिक शिक्षा जो है न्यूयॉर्क, पेरिस, लंदन से की कंप्लीट उन्होंने। 2019 में जस्टिस आयशा लाहौर में महिला जजों की सुरक्षा के लिए समिति की अध्यक्ष बनी थी। देखिए, महिला जज जो हैं पाकिस्तान में, उनकी सुरक्षा की समिति के लिए एक नियुक्ति की गई थी। इस पैनल का गठन उसी साल जिला अदालतों में वकीलों द्वारा महिला जजों के प्रति गुंडागर्दी के खिलाफ किया गया था। देखिए, पाकिस्तान में क्या था, जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स थे वहाँ पे महिला जजों के प्रति काफ़ी गुंडागर्दी दिखाई जाती थी वकीलों द्वारा, तो उनके खिलाफ इस समिति का गठन किया गया था, जिसकी हेड थी जस्टिस आयशा मलिक। और उसके, उनके द्वारा एक्चुअली जो सबसे बड़ा डिसीजन है जिसके लिए इस प्रकार जानी जाती हैं, वो महिलाओं और समान के लिए समानता और न्याय के माध्यम से महिला सशक्तिकरण की पहल the international association of women जज की भी सदस्य हैं। इसी साल जनवरी में जस्टिस मलिक ने एक ऐतिहासिक फैसला सुनाया था, जिससे ये एक ये फैसला ऐसा था जो इस साल में आया उनके तरफ से, और ये फैसला इतना बड़ा था कि पूरे वर्ल्ड में इसकी गूंज सुनाई दी। और वो फैसला था यौन उत्पीड़न की पीड़िताओं पर two_finger_test और hymen_test, जिसको इन्होंने अवैध और पाकिस्तान के संविधान के खिलाफ घोषित किया था। उन्होंने अपने 30 पृष्ठ के फैसले में लिखा था कि two_finger_test और hymen_test का यौन हिंसा के मामले में कोई चिकित्सीय आधार या फोरेंसिक वैल्यू नहीं है, और घोषित किया कि कौमार्य परीक्षण महिला पीड़ित की व्यक्तिगत गरिमा को ठेस पहुंचाते हैं। तो ये जो हम two_finger_test या hymen_test की बात कर रहे हैं यौन पीड़ित महिला के बारे में, तो उससे क्या है, आप महिला की व्यक्तिगत गरिमा को, गरिमा को ठेस पहुंचा रहे हैं। और इसलिए संविधान के अनुच्छेद 9 और 14 में निहित, देखिए जो पाकिस्तान का संविधान है उसका अनुच्छेद 9 कहता है जीवन का अधिकार, और अनुच्छेद 14 जो है 14 कहता है गरिमा का अधिकार। तो आयशा, जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि ये हमारे देश के संविधान के अनुच्छेद 9 जीने के अधिकार और अनुच्छेद 14 गरिमा के अधिकार के खिलाफ है। और ये उनका एक ऐसा फैसला था, ऐतिहासिक फैसला था, जिसने उनको दिन पे दिन और ज़्यादा तरक्की और ज़्यादा उनको फैलाया चारों तरफ की इतनी अच्छी जज हैं और उनका ये फैसला काफ़ी ज़्यादा फेमस है आज तक भी। तो ये थी हमारी आज की न्यूज़ जस्टिस आयशा मलिक के ऊपर, जिसमें हमने आपको बताया कि Fatima Beevi जो हैं इंडिया की चीफ जस्टिस ऑफ, अगर मैं बात करूँ इंडिया में जो हैं वो जज रही हैं सुप्रीम कोर्ट में, तो पहली थी Fatima Beevi. और अभी वर्तमान में जो टोटल मिला के 27 जज अवेलेबल हैं including chief justice of India, वहाँ पे जो जज हैं वो हैं indira Banarjee, और जो नॉमिनेट पाकिस्तान की तरफ से हो रही हैं उनका नाम है जस्टिस आयशा मलिक। तो ये सारी ऐसी नॉलेज थी जो मुझे लगा कि आपके साथ शेयर करना चाहिए। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।